तान तान शिरी गुरु नानक देव जी जदू करतार पुर विच आगे सन ता गुरु जी रुजानना सवा पहर रात रहन दे जाग पैन दे ते फिर रावी नदी विच इशनान करल लई बाहर चले जान दे अते नदी दे कनारे ते बैठ के प्रभु विच त्याँ लोगान जदू रात चार कडियां रह जान दियां ता गुरु जी ता रमशाला विच आ जान दी उत्थे परमातमा दी सिवत सलादा सुन्दर किर्तन हुन्दा जिसनु सुनेयां हिर्दे विच प्रेम पाव पैदा हुन्दा उस संगत विच एक सैदो के ओ नादा सिख सी जो हर रोज गुरु जी कोल आ के सेवा करया करी एक दिन सैदो के ओदे मन विच आया कि गुरु जी रात नू जदू रावी नदीते जान दे हान ता उत्ते बैठ के पाणी दे देवता वरून दी पूजा कर दे हान अते मन पासों प्रापत कर लेंदे हन सैदो नू गुरु जी दी हो रही महमा उपर परम हो गया ओहु अनजान गुरु जी दे पेदनू समझ नई सी सकया उसने सोचिया कि पाणी दे देवता दी बोध पूजा करन सदका ही गुरु जी विच इन्नी करामाती शक्ती वदी है सारी व सैदो के उने सोचिया कि मैं वी वरुन देवता दी पूजा करांगा तांकि मेरे विच वी शक्ती पैदा हो जावे इस तरह उसने मन विच तार लई ओदू रात टाई पहर बीत गई सी ओदू सैदो के उ नदी दे कंडे वाल चाल पेया रस्ते विच उसनू एक आदमी मिलिया जिसने हाथ विच एक मच्छी फड़ी होई सी उस आदमी ने सैदो के उनुप पुछया पाई तू इस समय हनेरे विच कित्थे चलिया है सैदो ने उत्तर दिता कि मैं ख्वाजे दी पूजा करन चलिया हां साड़े गुरु जी ने सारी वड़े आई ख्वाजे कुड़ो पाई है मैं भी ओह वड़े आई पाणा चांदा हां सैदो ने पुछया पाई तू कौन है एनी रात विच किदर जा रहा है तू चोर है कि सिख है उस बंदे ने सैदो नो उत्तर दिता मिन्नो कोई होर ना जान मैं सारी नदियां दा स्वामी हां मैं पाणी दा देवता हां मेरा नाम वरून है मैं गुरु जी दी पूजा कर लई जान दा हां अते रुजाना पूजा करके उना दे दर्शन कर आउंदा हां सैदो के उ सुन के बहुँ जादा हरान होया सैदो के उने उस आदमी नो किहा मैं ता अपने मन विच कुछ होर ही सोचिया सी कि गुरु जी तो आड़ी सिवा कर दे हां अते ता ही उना विच एन्नी शक्ती पैदा हो चुकी है सारियां रिद्यां सिद्यां उना ने तो आड़े पासों ही प्राप्त कितिया हन मैं ता इस तरह दी सोच ही मन विच वसाई होई सी अते मैं एहो ही सोच के तो आड़ी सेवा कर ले चल पिया सां तुसी ता मिलके सारा कुछ ही दास दिता है सैदो नु सुन के वरूम देवता ने फिर केहा Mongoloo जी नु गुनादी खान जान उना ने ता लोकांदा उदार कर लेही इवतार लिया है करतार ने आप ही दोही रूप विच स्रीरतार्न किता है मन विच शर्दा तार के तो उना दे चर्न कमला विच सेवा कर किसे परम विच ना पै सैदो क्यों एह सारा कुछ सून के उसी वक्त उत्थे आ गया जिते किरपालू गुरुजी बैठे होए सन नमसकार करके जदू गुरुजी पास बैठा ता देख के गुरुजी बोले तु अद्धी रात नू क्यों आया है अगे दिन चड़े आया करदा सी ता सैदो ने अपने नाल जो बित्ती सारी गल दसी हे प्रभुजी मैं आब दे पेदनू जान नहीं सी सकया इस करके मैं मूर्ख मतवाला परम गया सी हुन मैं आब दे वड़े परताबनू जान गया हां उस दी सारी कहाणी सून के गुरुजी ने अपने कोबल मुखतों इस शबद दा उचारन किता हीरे जैसा जनम है कोड़ी बदले जाए नाम ना जानिया राम का मुड़ फिर पाच्छे पस्ताई रे शबद दा पाव अर्थ है गुरु नानक जी सैद्धानू आखदे हन देख पाई एहे जो जगत है संपूरन तोरते अरातनू सो रेंदा है दिन खान पीन विच लंगा देंदा है एहे जो जीमन दे स्वास हन जीमन हीरे जवारत वरगा है पर मनुख कोटी देपा इसनू गवा देंदा है प्रबुदा सिम्रन नहीं करदा ता खीर नू पूर्ष पस्ताउंदा है पाप करके ता नकमांदा है बेयंत पैसे नू सब चौंदेहान पर नाम देता नू कोई अकठा नहीं करदा मनुखा जनम आपना बरबाद कर लेंदा है जिस परमेशर ने जगत बनाया है ओहो कर्मा उनसार संसार दा उदार करदा है एहे उदार गुरु द्वारा हुंदा है गुरु जी द्वारा इस शब्द दा उचारन सुन के उस दे मान विच शर्दा वाद गई ते फिर गुरु जी दी सेवा विच जूट गया सो साथ संगर जी जेकर एहे साकी पसांद आई होवे था इस विडियो नू लाइक करो शेर करो अते कमेंट बुक्स विच वाहिगुर जी जुरूर लिखो